जम्मू कश्मीर के उरी सेक्टर में आर्मी के बारहवीं ब्रिगेड हेडक्वार्टर पर फिदायीन हमले के लिए भारतीय सेना ने Pakistan के खिलाफ कड़े कदम उठाने की तैयारी शुरू कर दी है। अपने सत्रह जवानों का बदला लेने के लिए सेना ने अपना शुरुआती प्लान तैयार कर लिया है। इस बारे में सरकार से इजाजत लेने की प्रक्रिया भी आगे बढ़ाई जा रही है। तो सेना की तरफ से जो प्लान तैयार किया गया है उसमें क्या कुछ है, क्या कुछ यहां पर सेना अब सरकार से चाहती है कि सरकार उसे इस बात की इजाजत दे कि वो पाकिस्तानी आतंकवादियों को कड़ा जवाब दे सके। तो सेना का जो जवाबी प्लान है वो जरा आपको समझाने की तैयारी करें, क्योंकि इजाजत यहां पर अब सरकार से मांग रही है सेना इन सब चीजों के लिए, जिसमें सरकार से सीमा पार हमलों पर विचार करने की बात सेना की तरफ से कही जा रही है। पाकिस्तानी सीमा के अंदर सीमित लेकिन कड़े हमले करने की इजाजत भी सेना को दी जाए। वेस्टर्न फ्रंट पर एयरफोर्स के एयरबेस को फुल अलर्ट पर रखा जाए, ये भी मांग सेना कर रही है। इसके अलावा एलओसी पार किए बगैर ही पाक के सैनिकों को जवाब देने की रणनीति यहां पर तैयार करनी चाहिए, इस पर भी विचार करने का आ, मांग यहां पर सेना की तरफ से किया जा रहा है। पाकिस्तानी सीमा चौकियों पर भारी मोर्टार दागने की अनुमति दी जाए, क्योंकि अब तक सेना के हाथ बंधे हुए हैं, इन तरीके की चीजों की इजाजत अभी तक सेना को नहीं है। पाकिस्तानी रेड लाइन को पार करने के विकल्प पर भी विचार हो, यानी कि जिस तरीके से Pakistan भारत पर हमले कर रहा है उसको उसी के तरह जवाब यहां पर दिया जाए। इन्फेंट्री यूनिट्स की ओर से ट्रांस बॉर्डर ऑपरेशन चलाने की इजाजत भी सेना सरकार से मांग रही है। नब्बे किलोमीटर तक मार करने वाले स्मर्च रॉकेट्स की तैनाती की अनुमति के लिए भी सरकार से सेना ने कहा है। अब देखना यह है कि सरकार जो सुझाव यहां पर सेना दे रही है और जो मांगे मांग रही है उस पर किस तरीके से विचार करती है, जिसमें ब्रह्मोस मिसाइल के इस्तेमाल को लेकर भी आ, सरकार से अनुमति सेना की तरफ से मांगने की तैयारी की जा रही है। अब देखना यह है कि जब सरकार के पास आ, ये जाएगी सुझाव की जो लिस्ट है उस पर सरकार किस तरीके से अब रिएक्ट करेगी और क्या।